शासन और प्रशासन मिलकर भ्रष्टाचार करना चाहता है और कोई भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई करना चाहता है तो उनका दमन किया जाएगा। इसका मतलब है सीधा गुलामी। सीधा गुलामी। और हम गुलामी में नहीं जी सकते। हो सकता है यह हाड़ौती क्रांति का आगाज़ करके पूरे राष्ट्र में एक नया सृजन कर दे। साथियों, देश का किसान बिल्कुल दोराहे पर खड़ा हुआ है। ये नेता समझ ले कि ये जो सोच रहे हैं वो नाटक नहीं चलेगा अब। ये जो टीवीओ में तुम बता रहे हो, हम जानते हैं, हम धरातल से चल रहे हैं। जिस रोज भी हमने लट उठाकर कार्रवाई चालू की, तुम्हें छुपने के लिए जगह नहीं मिलेगी। कोई फोर्स, कोई प्रशासन, कोई सिस्टम हमसे बाहर नहीं जा सकता। कितनी फोर्स लगाओगे? तुम्हें पता होना चाहिए कि देश की आंतरिक रक्षा और बाह्य सुरक्षा किसान का बेटा करता है। बॉर्डर पर सीना, जो बंदूक की गोली के सामने सीना करता है, वो किसान का बेटा है। और आंतरिक सुरक्षा में किसान के बेटे हैं और तुम्हारे पेट की रक्षा भी किसान का बेटा करता है। क्या करना चाहते हो? किस ओर जाना चाहते हो? तैयार हो जाओ और अपने अपने लठों को तैयार रखो। कार्रवाई करेंगे और बहुत बेहतर करेंगे। जवाबी कार्रवाई बहुत सुनिश्चित और बेहतर तरीके से होगी, पर ऊट पटांग नहीं। साथियों, पहले देखो, इंतज़ार करो, देखते हैं क्या क्या हुआ क्या क्या नहीं हुआ। स्थितियों को परखेंगे, जांचेंगे, अगली कार्रवाई किस प्रकार करेंगे, उस पर भी गौर करेंगे। ऊटपटांग कार्रवाई नहीं, इससे पहले नरेश के साथी जितने भी है जो बार बार sachin_pilot जिंदाबाद करते रहते हैं, उनसे कहो कि वो sachin_pilot तक एक खबर पहुंचाए कि वो तुम्हारे लिए संघर्ष करने वाला एक क्रांतिकारी साथी लाठियाँ खा रहा है, तुम्हारे लिए संघर्ष करने वाला एक क्रांतिकारी साथी जेल में, तुम्हारे लिए ब्लड डोनेशन कैंप लगाने वाले की कंडीशन ये है। क्यों नहीं sachin_pilot रोड पे आ सकता? वो क्यों नहीं धरना दे सकता? क्या आवाम से बड़ी उसकी ताकत है? क्या बिना आवाम के वो कुछ सपने देख रहा है? गलत सपने हैं उसके। ये ख्याली पुलाव पकाना बंद करो, सीधी लड़ाई के लिए तैयार रहो। आज नरेश को इसलिए पीटा गया है, कल किसी और को पीटा जाएगा, परसों किसी और को पीटा जाएगा। किसानों का दमन बर्दाश्त नहीं होगा। आज नरेश ने भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज उठाई है, ना कि कांग्रेस बीजेपी के खिलाफ।
आज नरेश ने जो आवाज़ उठाई है, वो सीधी भ्रष्टाचार के खिलाफ उठाई है। कांग्रेस बीजेपी के खिलाफ नहीं, सीधी भ्रष्टाचार के खिलाफ। और हम नरेश से पहले भी कहते हैं कि गंगाधरी शक्तिमान है। <coughs> ना कांग्रेस, ना भाजपा। भाई जस्ट यस, बहुत जल्दी आ रहा हूँ, यस मीणा। बस बाइक छपरा से मंगाई है मैंने, यहाँ से मेरा सीधा रास्ता है। बाइक आते ही मैं रवाना हो जाऊँगा। और सभी क्रांतिकारी साथियों से डरने की बात नहीं है। कितने लोगों को गिरफ़्तार करेंगे ये? और कितनी लाठियाँ तोड़ेंगे, कितनी हड्डियाँ तोड़ेंगे? पानी नहीं है इन हड्डियों में। अगर हमने लठ उठाया तो एक एक हड्डी को इतनी जगह से तोड़ा जाएगा कि तुम्हें पता नहीं है, तुम जानते नहीं हो हड्डियाँ कैसे टूटती है, हम जानते हैं हड्डियाँ कैसे टूटती है। एक एक संतरी से पता लगाओ कि किस किस ने बिना बिना कानूनी नोटिस, बिना कोई कार्रवाई के, बिना उग्र कार्रवाई के आपने लाठीचार्ज कैसे कर दिया। एक व्यक्ति आपके थाने के सामने भ्रष्टाचार के खिलाफ उस ट्रक को पकड़ने की डिमांड कर रहा था और आपने सीधा लठ उठा दिया, सीधा वार कर दिया उस पर।